चेयरमैन ने आज तक हमारे जितने प्रस्ताव हमने दिए हैं, किसी भी मेंबर का, zilaparishad के मेंबर के प्रस्ताव में से किसी एक एक को भी उन्होंने सेलेक्ट नहीं किया कि उसके ऊपर उन्होंने चेयरमैन बने। चेयरमैन बनने के बाद करण सिंह चौटाला जी वो घूमने निकल गए। नौ करोड़ रुपए जो पड़े थे वो लैप्स हो गए, फंड ना मिला तो हम इसके लिए चेयरमैन के घर के आगे धरना भी लगाएंगे। जो आज का मुख्य एजेंडा है, जो मुद्दा है जी, वो है जी zilaparishad का जो हाउस है उसके अंदर जो गड़बड़ियां चल रही हैं उसके रिलेटेड हम आम आदमी पार्टी के छः के छः पार्षद यहाँ पे पीसी के लिए यहाँ बैठे हैं और लोगों के सामने अपने जो प्रॉब्लम है वो लेके आए हैं। पार्षद प्रतिनिधि भी हैं मेरे साथ और जिला पार्षद भी हैं। हम आम आदमी पार्टी के छः के छः जिला पार्षद हैं जी। तो जो मेन मुद्दा है, क्योंकि हम सभी साथी आम घरों से जब आए और जिला पार्षद बने, लोगों ने उम्मीदें जताई आम आदमी पार्टी के आम लोगों के ऊपर कि हमारे में से हमारे लोग जब चुन के जाएंगे तो वो हमारे लिए कुछ अच्छा करेंगे, हमारे गांव के लिए विकास की बात करेंगे। लेकिन जब हम इस हाउस में आए तो हमने देखा कि यहाँ आके बहुत बड़ा गड़बड़ झाला चल रहा है, यहाँ बहुत बड़ी बंदर बांट चल रही है। प्रशासन और जो चौटाला परिवार है पिछले 20-25 साल से जो इसके ऊपर काबज है, zilaparishad के चेयरमैन जो बनते हैं, जो पार्षद मेंबर बनते हैं, वो चौटाला परिवार से बनते हैं। तो जब हम आए नए नए तो हमने इनको यही बोला कि हमने किसी तरह का किसी से कोई कमीशन नहीं लेना, हमें सिर्फ अपने जितने भी जो फंड है हमारे हिस्से के आए हमारे गांवों के विकास के लिए वो हमें चाहिए। क्योंकि हर एक जिला पार्षद के अंडर में जो देखा जाए तो किसी के पंद्रह गांव आते हैं, किसी के बीस आते हैं। तो हमें उन गांवों के लिए फंड चाहिए, हमने अपने गांवों का विकास करवाना है। तो लेकिन हमें किसी तरह का कोई कमीशन ना तो हम देंगे ना हम कमीशन लेंगे किसी से किसी तरह का। जो बात है वो इनको नागवार गुजरी, क्योंकि zilaparishad के जो ये हाउस है इसमें से इनका 40-40 परसेंट तक का कमीशन चलता था, जो प्रशासन के लोग और ये चेयरमैन ये सारे मिल बांट कर खाते थे। जैसे ही ये हमने बात रखी इनके बीच, इन्होंने देखा कि आम आदमी पार्टी के जो लोग आए हैं ये ना तो कमीशन लेने देते ना ही कमीशन के ऊपर बात करते, तो इन्होंने इन्होंने वो सारे का सारा फंड है जो वो बंद कर दिया। चेयरमैन बने, चेयरमैन बनने के बाद करण सिंह चौटाला जी वो घूमने निकल गए। नौ करोड़ रुपए जो पड़े थे वो लैप्स हो गए। ना तो यहाँ पे जो जितने प्रशासनिक अधिकारी थे उन्होंने किसी तरह का उसके ऊपर वर्क किया। नौ करोड़ रुपया पहले लैप्स हो गया, उसके बाद जो फंड आया, पिछली मीटिंग में जो चंडीगढ़ गए थे तो वहां खुद चेयरमैन साहब ने बोला पीसी में कि चौदह करोड़ रुपए के जो काम है वो लटके पड़े हैं। तो हम यही पूछते हैं, अगर हम चेयरमैन के पास जाते हैं तो चेयरमैन बोलता है कि प्रशासन के पास जाओ, ये जो काम है ये प्रशासन कर रहा है, सीधे सरकार अपने तरफ से करवा रही है, बीजेपी बीजेपी सरकार हमें कुछ देती नहीं। अगर हम प्रशासन के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि चेयरमैन पास जाओ, क्योंकि ये हम सारे के सारे जो जिला पार्षद हैं ये चुनिंदा हैं, चुनकर आए हुए हैं, ये कोई ऐसे धक्के से थोपे हुए तो है नहीं। तो हम प्रशासन से भी ये मांग कर चुके हैं, चेयरमैन से भी कर चुके हैं। तो अब हम सिर्फ यही मीडिया के थ्रू हम लोगों के सामने ये बात रखना चाहते हैं कि जो ये बीजेपी वाले बड़ी बड़ी बातें करते हैं, अगर बीजेपी zilaparishad को कोई फंड नहीं दे रही तो उसके लिए बीजेपी जिम्मेदार है। अगर बीजेपी दे रही है फंड तो चेयरमैन क्यों नहीं आगे बांट रहा? ये इनकी मिली भुगत है सबकी, और ये बंदर बांट जो करते थे प्रशासन के साथ मिलकर, वो आम आदमी पार्टी के आने के कारण वो सारे का सारा जो इनका धंधा है वो चौपट हो गया। उसी रिलेटेड हम बैठे क्योंकि हमें अपना हक चाहिए, तो वो हक लेने के लिए हम चेयरमैन पास गए, चेयरमैन ने मना कर दिया, हम प्रशासन के पास गए, प्रशासन ने मना कर दिया। लेकिन अब हम चुप नहीं बैठेंगे, हम इसको आगे लेकर जाएंगे। अगर आने वाले समय में भी हमें छह छह जिला पार्षद हमें और विपक्ष के दूसरे भी जिला पार्षद हैं, अगर हमें हमारा फंड ना मिला तो हम इसके लिए चेयरमैन के घर के आगे धरना भी लगाएंगे। अनिश्चितकालीन वो हमारा धरना होगा, जब तक हमें अपने गांवों के विकास के लिए हमारा बनता हुआ हक नहीं मिलेगा, फंड नहीं मिलेगा, तब तक हम चुप करके नहीं बैठेंगे। क्योंकि अगर हम सीएम साहब आते हैं, नित नई अनाउंसमेंट करते हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, हम ये फंड दे रहे हैं, अगर आप फंड दे रहे हो तो वो फिर हमें क्यों नहीं मिल रहा? अगर आप फिर zilaparishad के इलेक्शन करवाने का जरूरत क्या है? अगर आपने किसी को कोई एक रुपया नहीं देना तो फिर ये zilaparishad का इलेक्शन करवाते क्यों हैं? तो इसी मुद्दे पे हम मेन आज जो हम मीडिया के सामने आए हैं अपना हक की मांग करने के लिए, ताकि लोग जो अब हम गांवों में जाते हैं तो लोग हमसे उम्मीद करते हैं कि आपको हमने चुना और आप हमारे लिए, हमारे गांव के लिए, विकास के लिए क्या लेकर आ रहे हो। तो हमें वहां पर जाकर अगर हम चेयरमैन से बात करते तो चेयरमैन ने आज तक हमारे जितने प्रस्ताव हमने दिए हैं, किसी भी मेंबर का, zilaparishad के मेंबर के प्रस्ताव में से किसी एक एक को भी उन्होंने सेलेक्ट नहीं किया कि उसके ऊपर उन्होंने।